Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AIBE exam के लिए state bar council में एनरोलमेंट के बारे में। तो चलिए डिस्कशन करते हैं। तो देखिए गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, सबसे पहली जो भी आप लोगों को रिक्वायरमेंट होती है, फुलफ़िल करनी होती है, वो होती है अपनी डिग्री। ठीक है, एलएलबी की डिग्री हो या फिर बीएलएलबी की डिग्री हो। ठीक है, तो देखिए गाइस, वीडियो स्टार्ट होने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जो भी फ्रेशर्स कैंडिडेट्स हैं, ये वीडियो उनके लिए है, because आप लोगों ने जो aibe17 के कैंडिडेट्स हैं उन्होंने तो अपना जो एग्ज़ाम है वो दे दिया है, बट आप में से कुछ ऐसे ही हैं जो दोबारा देना चाहती हैं या फिर जो बिल्कुल ही फ्रेशर हैं जो AIBE18 exam देंगे। ठीक है, तो आप लोगों को थोड़ा सा देखना है कि किस तरीके से क्या प्रोसीजर होता है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों को एलएलबी या फिर बीए एलएलबी थ्री इयर्स या फिर फाइव इयर्स का कोर्स आप लोगों को कंप्लीट करना होता है। उसके बाद आप लोगों को जो है नेक्स्ट स्टेप फॉलो करना होता है, वो होता है state bar council के अंदर एनरोलमेंट। ठीक है, बहुत ही ज़रूरी होता है, फोर्थ स्टेप आप लोगों को ये फुलफिल करना होता है। ठीक है, तो देखिए, enrollment with state bar council. The candidates have to enroll with the state bar council to apply and appear in the All India Bar Examination. तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि सबसे पहला और इम्पोर्टेंट स्टेप यही होता है आप लोगों का AIBE exam में अपीयर होने के लिए। ठीक है, फर्स्ट तो क्या हुआ, AIBE exam में अपीयर होने के लिए सबसे पहले आप लोगों को state bar council में अपना एनरोलमेंट कराना होगा। They can enroll with the uh, State Bar Council at least six months before expected AIBE exam date. ठीक है, वो एग्ज़ाम डेट जो होती है उससे पहले आप लोगों को जो है रजिस्ट्रेशन एनरोलमेंट जो है अपना state bar council के अंदर कराना होता है। विदाउट एनरोलमेंट जो है आप लोग AIBE का एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। ठीक है, because आप लोगों को जो है कोई आईडी वगैरह मिलती है, इससे जो भी एनरोलमेंट नंबर होता है वो आप लोगों को state bar council से मिलता है। ठीक है, और for AIBE 2023 candidates who have been enrolled with the State Bar Council for every two years can also apply. ठीक है, और for over two years can also apply. जो भी मतलब बेसिकली क्या होता है, अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो फर्स्ट टाइम में एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाया है, तो मैं उनको बता देती हूँ, जो भी वैलिडिटी होती है ना state bar council की, वो सिर्फ टू इयर्स तक ही वैलिड होती है। उसके बाद आप लोगों को जो भी एनरोलमेंट आप लोगों ने कराया था उसको रिन्यूअल कराना होता है। ठीक है, और as the exam was delayed this year, here some commonly asked questions for Indian bar examinations. तो कुछ जो है कैंडिडेट्स ने इंडियन बार का जो भी एग्जामिनेशन होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे थे कि uh, जो हमारा एग्ज़ाम होता है बेसिकली अगर कोई कैंडिडेट state bar council में एनरोलमेंट जो है वो यूनिवर्सिटी के टाइम अगर उसने अच्छा स्कोर नहीं करा है तो क्या उसका एनरोलमेंट हो जाएगा या नहीं। तो देखिए गाइस, यूनिवर्सिटी लेवल पे, कॉलेज लेवल पे आप लोगों को सिर्फ जो है पासिंग मार्क्स लाने होते हैं, उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता आपके एग्ज़ाम पे। सिर्फ ये है कि आपके पास ओरिजिनल वैलिड डिग्री होनी चाहिए, जैसा कि bci रिकॉग्नाइज्ड आप लोगों की यूनिवर्सिटी कॉलेज होगा उस उसके थ्रू, ठीक है। और ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोगों को जो है अपना हाई फाइव मार्क्स जो है वो लाने होते हैं, नहीं, सिर्फ आप लोगों को पासिंग मार्क्स के लिए रिक्वायरमेंट होती है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। और फिर भी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अदरवाइज़ हमारा एक चैनल है लॉन टिप्स के नाम से, वहाँ पर भी आप लोग ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं। और जो भी फाइल्स हैं ग्रुप की, वहाँ पर आप लोगों को बुक्स के पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, वहाँ से आप बुक्स डाउनलोड कर सकते हो वेदर, और वहाँ पर नोट्स भी अवेलेबल है, ठीक है। तो गाइस होप सो आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.